हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं MK Yadav, founder and director of theIAShub. आज हम सबके लिए एक बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट है जो मैं इस वीडियो के एंड में आपके साथ में डिस्कस करूंगा। श्रुति शर्मा रैंक 1 से लेके और रैंक 700 तक सबने बोला होगा कि एनसीईआरटी का बहुत सिग्निफिकेंस है। कौन सा एग्जाम देना चाहते हो आप? आप देश का कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे लीजिए, बट आपको एनसीईआरटी पढ़ना ही पड़ेगा। इतने सारे सब्जेक्ट हैं, इतनी सारी किताबें हैं, कौन-कौन से चैप्टर्स हमें कवर कराने हैं और कौन-कौन से चैप्टर्स को कितना टाइम देना है। कुल मिला के 25 से 30 सवाल हर साल डायरेक्टली एनसीईआरटी से आते हैं। हाय, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि हम एक वीडियो बनाएंगे कि एनसीईआरटी की कितनी किताबें एग्जाम के लिए रेलेवेंट है, कौन-कौन से एग्जाम में रेलेवेंट होता है और कितने नंबर ऑफ आवर्स देने चाहिए। आज के इस वीडियो में मैं ना सिर्फ ये कवर करूंगा कि आपको सब्जेक्ट वाइज कौन-कौन सी एनसीईआरटी पढ़नी है, बल्कि मैं ये भी बताऊंगा उस एनसीईआरटी के किस चैप्टर को कितने नंबर ऑफ आवर्स ठीक है। देखिए, ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ेंगे और आपका सीएससी या स्टेट पीसीएस या एसएससी या बैंक पीओ का एग्जाम पास हो जाएगा, लेकिन जो एनसीईआरटी है वो एक, एक बेसिक, बेसिक बैकड्रॉप बनाता है आपका, वो एक बेसिक इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कराता है, वो नॉलेज आपको प्रोवाइड कराता है, जिसके बाद आप स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सो, जो एनसीईआरटी की किताबें हैं अलग-अलग सब्जेक्ट की हैं। पहले मैं आपको रिलेवेंस बताऊंगा, नेक्स्ट 2 मिनट्स में I will cover कि एनसीईआरटी की किताबें पढ़नी क्यों है। उनके 5 मिनट बाद मैं बताऊंगा कि कौन-कौन सी किताबें हैं एनसीईआरटी की सब्जेक्ट वाइज जो आपको पढ़नी है, और उसके बाद 5 मिनट में बताऊंगा कि किस चैप्टर को कितने नंबर ऑफ आवर्स आपको देने चाहिए। सो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कि एनसीईआरटी की किताबें क्यों पढ़नी है। सबसे पहले तो आपने बहुत सारे टॉपर्स को देखा होगा। आप एक बार अगर जाके यूट्यूब पे सर्च करेंगे कि what is the significance of NCERT for UPSC, right from rank 1, जैसे श्रुति शर्मा रैंक 1 से लेके और रैंक 700 तक सबने बोला होगा कि एनसीईआरटी का बहुत सिग्निफिकेंस है। बहुत सिग्निफिकेंस उन बच्चों के लिए भी है जो जस्ट अभी सोच रहे हैं कि मुझे यूपीएससी की परीक्षा देनी है, स्टेट पीसीएस की परीक्षा देनी है, एसएससी की परीक्षा देनी है, बैंक पीओ देना है, सीएपीएफ देना है। कौन सा एग्जाम देना चाहते हो आप? आप देश का कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे लीजिए, बट आपको एनसीईआरटी पढ़ना ही पड़ेगा, because it is aligned to the syllabus of all these competitive exams. So first तो वो रीजन है। सेकंड, फाउंडेशनल बुक्स हैं जो 6 से 12th स्टैंडर्ड की होती हैं। सो जो 6 से अब हर सब्जेक्ट की किताबें 6th में नहीं पढ़ाई जाती हैं। अगर आप इकोनॉमिक्स पढ़ना चाह रहे हैं तो मे बी वो 9th से स्टार्ट होगा, आप हिस्ट्री पढ़ना चाह रहे हैं तो हो सकता है 6th क्लास से स्टार्ट हो जाए। सो, कौन कौन से क्लास की कौन कौन सी बुक्स पढ़नी है वो मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड में कवर कराऊंगा। फिर हर साल 25 to 30 questions in UPSC directly comes from NCERT। कभी हो सकता है कि इकोनॉमिक्स से 5 क्वेश्चन एनसीईआरटी से आ गए, कभी ज्योग्राफी के 7 क्वेश्चन आ गए, एनवायरमेंट के 2 क्वेश्चन आ गए, बट कुल मिला के 25 से 30 सवाल हर साल डायरेक्टली एनसीईआरटी से आते हैं।
मैं आपको कुछ <clears throat> एग्जाम्पल्स भी दूंगा कि ये क्वेश्चन आया था 2019 में, ये ज्योग्राफी के इस, इस वाले, अ, पेज से है एनसीईआरटी की, ये 2020 में सवाल आया था। बेस फॉर एनालिटिकल थिंकिंग, देखिए आपको Mains पढ़ना है, जैसे अगर आप पॉलिटी की अगर आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे 11th क्लास की, वंडरफुल बुक मस्ट डू है। अगर आपको समझना है कि लिबर्टी है क्या, आपको समझना है कि सोशलिस्ट है क्या, ये जो बेसिक कंसेप्ट्स विद एग्जांपल्स जो एनसीईआरटी कवर कराता है वो स्टैंडर्ड बुक्स में नहीं है। सो, अगर आपको Mains पर्सपेक्टिव समझना है कि क्यों एक इकोनॉमी में आरबीआई को मनी सप्लाई बढ़ाना चाहिए, उस मनी सप्लाई बढ़ाने से रेट ऑफ इंटरेस्ट पे क्या इंपैक्ट होगा, उसका इंपैक्ट एक्सपोर्ट पे क्या होगा, जब आपको Mains का ये पर्सपेक्टिव समझ में आएगा कि अच्छा इस वजह से होता है, तभी आप Mains के आंसर लिख पाएंगे। आप अगर देखेंगे एक बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यूपीएससी ने जो पूछा हुआ है या स्टेट पीसीएस ने पूछा हुआ है, वो पूछता है कि एक इकोनॉमी में बहुत सारे मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर होते हैं, उसमें से सेविंग्स रेट सबसे जरूरी है क्या, आपको क्या लगता है, बाकी सारे इंडिकेटर्स क्या हैं। ये सारी चीजें समझने के लिए आपको एक बेसिक एनसीईआरटी की नॉलेज होना बहुत जरूरी है। फिर सिंपल लैंग्वेज, अब जो बुक्स गवर्नमेंट ने या एनसीईआरटी ने एक six class, seventh class, eighth class, tenth class, मतलब 10 से 18 साल के बच्चे के हिसाब से लिखी है, उससे सिंपल कुछ नहीं हो सकता। आप स्टैंडर्ड बुक्स में जाएंगे, उनकी लैंग्वेज थोड़ी डिफिकल्ट है। अगर आपने हिंदू पढ़ना अभी न्यूज़पेपर जस्ट स्टार्ट किया होगा तो आपको पता होगा कि उसकी जो वोकैबुलरी है, जो टर्मिनोलॉजी है, वो थोड़ा डिफिकल्ट है आपको समझने में, आपको थोड़ा टाइम लगेगा वो उस लेवल की टर्मिनोलॉजी समझने में। बट एनसीईआरटी के केस में एकदम बेसिक लिटरेचर से स्टार्ट करते हैं सो that basic बच्चे को समझ में आता है। और लास्ट है, it is used across various competitive exams. आप देखिए, ये आप यूपीएससी सीएसई में एग्जाम दे लीजिए, आप पीसीएस में एग्जाम दे लीजिए, एसएससी सीजीएल में दे लीजिए, बैंक्स का दे लीजिए, रेलवे दे लीजिए, सीडीएस, एनडीएस, सीएपीएफ दे लीजिए, आप कोई भी एग्जाम लिखना चाहते हैं गवर्नमेंट का, आपको एनसीईआरटी पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा। अब चलते हैं कि इतने सारे सब्जेक्ट हैं, इतनी सारी किताबें हैं, कौन-कौन से चैप्टर्स हमें कवर कराने हैं और कौन-कौन से चैप्टर्स को कितना टाइम देना है। पहले जस्ट 30 सेकंड्स में एक ब्रीफ देता हूं आपको कि कौन-कौन से सब्जेक्ट की कौन-कौन से बुक्स अवेलेबल हैं मार्केट में। फिर ये भी देखना है कौन सी स्किप करनी है और कौन सी पढ़नी है, कौन सी न्यू एनसीईआरटी है, कौन सी ओल्ड एनसीईआरटी है। सो सब्जेक्ट अगर हम देखें तो ब्रॉडली 8 सब्जेक्ट में डिवाइडेड रहता है। 8 सब्जेक्ट्स लाइक हिस्ट्री होगा, आर्ट एंड कल्चर होगा, ज्योग्राफी होगा, इंडियन सोसाइटी होगा, पॉलिटी होगा, इकोनॉमी होगा, साइंस एंड टेक होगा और एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी होगा। इसमें ये सारी बुक्स अवेलेबल हैं। मैं आपको एक पीडीएफ के थ्रू समझाऊंगा अभी नेक्स्ट आफ्टर पीपीटी, और वो पीडीएफ हम नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको देंगे, आप वहां से जाके देख सकते हैं। सो ये सारी बुक्स हैं, इस क्लास से पर्टेन करती हैं, इतने नंबर ऑफ चैप्टर्स हैं और कौन-कौन सी आपको उसके चैप्टर पढ़ने हैं। सो ये मैं लेके आया कि आपको सारी एनसीईआरटी 95 डेज में आप कैसे कवर कर सकते हैं।
देखो एनसीईआरटी एक, एक, एक must do set of books हैं, बट अगर आप उसमें ओवर इन्वेस्ट करेंगे तो आपका टाइम वेस्ट होगा। तो स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर कितने टाइम में ये सारी एनसीईआरटी पढ़ लेनी है, क्या मैं पूरा एक साल लगाऊं क्या एनसीईआरटी पढ़ने के लिए, या मैं सिर्फ तीन महीने चार महीने में एनसीईआरटी कवर कर सकता हूं? अगले पांच मिनट में सात मिनट में मैं आपको चैप्टर वाइज बताऊंगा कि किस चैप्टर को कितना टाइम देना है in that particular subject of that class. So ये जैसा मैंने आपको बताया ये मेजर सब्जेक्ट्स हैं हमारे और ये आपको नंबर ऑफ डेज एलोकेट करने चाहिए। देखिए मेरा एक एक्सपीरियंस है of mentoring almost 800 selected students in UPSC CSE in last 4 years. उन सारे एक्सपीरियंस के हिसाब से मैंने ये नंबर ऑफ डेज एलोकेट किया है। हो सकता है आपका लर्निंग कर्व थोड़ा सा डिफरेंट हो। सो, जहां मैं 9 डेज सजेस्ट कर रहा हूं, आप बोले नहीं सर मुझे 12 डेज लग रहा है, बट ऑन एन एवरेज अगर आपका इकोनॉमिक्स वीक है और आपको नंबर ऑफ डेज ज्यादा लग रहा है तो हो सकता है आपको पॉलिटी में 15 की जगह ओनली 12 डेज लगे। सो ऑन एन एवरेज मैं सजेस्ट करता हूं बच्चे को कि 100 डेज से ज्यादा आपको एनसीईआरटी को नहीं देना है, अदरवाइज वो ओवर इन्वेस्टमेंट होगा। सो ये सारे सब्जेक्ट्स लिखे हैं, यहां नंबर ऑफ डेज एलोकेटेड लिखे हैं। अगर मैं जाऊं और इकोनॉमिक्स से स्टार्ट करते हैं, सो इकोनॉमिक्स में टोटल नंबर ऑफ डेज हमें 9 देना है। अब देखिएगा आपकी कोई जो टॉपिक है ना वो इवॉल्व होता चला जाता है। जैसे अगर आप पढ़ रहे हैं ह्यूमन कैपिटल, अब वो ह्यूमन कैपिटल और डेवलपमेंट हो सकता है 9th क्लास में भी हो और 11th क्लास में भी हो। आपको एज सच एनसीईआरटी नहीं पकड़ के पढ़नी है, आपको ये टॉपिक्स पढ़ने हैं कि आपने टोटल इकोनॉमिक्स को 9 टॉपिक्स में डिवाइड कर दिया और हर टॉपिक को एक दिन में फिनिश कर देना है। तो पहला टॉपिक होगा आपका डेवलपमेंट, जिसमें आपको क्लास 9th और क्लास 10th के फर्स्ट फर्स्ट चैप्टर फिनिश करने हैं। फिर क्वेश्चन आता है कि सर कितना टाइम देना है उस चैप्टर को। तो आप देखिएगा कि मुझे, मैंने स्टोरी ऑफ पालमपुर जो बेसिक है उसको 1.5 घंटा दिया है और डेवलपमेंट को 1 घंटा दिया है। सो आपको 2.5 घंटे में ये टॉपिक फिनिश कर देना है। That is your first day job. Second human capital नाम का टॉपिक है, जिसमें क्लास एनसीईआरटी 9th का और क्लास, अ, एनसीईआरटी 11th के चैप्टर 2 एंड चैप्टर 5 है, जिसमें आपको 1 एंड 1.5 आवर्स देना है। सो सेकेंड डे में भी आपको 2.5 घंटे देने हैं। आपको किसी दिन 2.5 आवर्स देने हैं स्टडी को, किसी दिन 3 घंटे देने हैं, किसी दिन 2 घंटे देने हैं, किसी दिन 3.5 घंटे देने हैं। बट हमें फिनिश कर देना है एनसीईआरटी को, बिकॉज आप कॉलेज डेज में होंगे, आप कॉलेज से जस्ट पास आउट होंगे, आप फर्स्ट ईयर होंगे, आप सेकंड ईयर होंगे, आपके पास एक सैटरडे और संडे होता है जिस दिन आप पुश कर सकते हो। प्रोक्रेस्टिनेशन की आदत को मत डालो। जितना आप पोस्टपोन करते चले जाओगे आपकी सक्सेस आपसे उतना ही दूर होती चली जाएगी।
So next, poverty, for example, poverty is covered under class 9th chapter 3, poverty is a challenge, and class 11 chapter 4 poverty. डेढ़ घंटा और दो घंटा, आप साढ़े तीन घंटे देंगे थर्ड डे एंड आप इसको फिनिश करेंगे। Similarly infrastructure and rural development, उसमें दो चैप्टर हैं क्लास इलेवेंथ के, सिक्स्थ एंड एट्थ, दोनों आपको फिनिश करने हैं। फिर ग्लोबलाइजेशन वाला चैप्टर है, फिर एम्प्लॉयमेंट के चैप्टर हैं। सिमिलरली अगर हम चले तो हमने टोटल इकोनॉमिक्स को नाइन डेज में फिनिश कर दिया, जिसमें हमने क्लास नाइन, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ की एनसीईआरटीज जो एग्जाम के लिए रेलेवेंट है। देखिए आपको डिट्टो एनसीईआरटी नहीं है, यूपीएससी का अपना सिलेबस है, वो अपने सिलेबस के हिसाब से क्वेश्चन पूछता है, उसको ये श्योरिटी नहीं कर रहा है कि सारे एनसीईआरटी के चैप्टर्स कवर हों। सो इकोनॉमिक्स में आपको सिर्फ और सिर्फ ये ही टॉपिक फिनिश कर रहे हैं और नाइन डेज और नाइन टॉपिक्स में आपको इस एनसीआर, सारी एनसीईआरटीज ऑफ इकोनॉमिक्स को फिनिश कर देना है। फिर अगर हम चलते हैं पॉलिटी के केस में, सो पॉलिटी को आपको फिफ्टीन डेज देने हैं। काफी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, आपको देश का कॉन्स्टिट्यूशन समझ में आता है, आपके फंडामेंटल राइट समझ में आते हैं, डायरेक्टिव प्रिंसिपल समझ में आते हैं, सेंटर स्टेट रिलेशन समझ में आता है, फंडामेंटल ड्यूटी समझ में आता है। थोड़ा अच्छे से पढ़िएगा, दिल लगा के पढ़िएगा। सो, इसको टोटल फिफ्टीन डेज देने हैं। अब इसकी एनसीईआरटी सिक्स्थ क्लास से स्टार्ट हो जाती है। सो फर्स्ट डे आप डेमोक्रेसी पढ़ेंगे, क्लास सिक्स के चैप्टर नंबर वन, टू एंड सेवन पढ़ेंगे, टोटल थ्री आवर्स का टाइम एलोकेट करना है आप। नेक्स्ट आप डेमोक्रेसी पढ़ेंगे, democracy as a topic will cover eighth class का कुछ चैप्टर, नाइन्थ क्लास का कुछ चैप्टर एंड टेंथ क्लास का कुछ चैप्टर। सो कुल मिला के आपको उस दिन तीन घंटे के आसपास में देना है। देखो ओवर इन्वेस्ट मत करिएगा, आपको उन टॉपिक्स की बेसिक अंडरस्टैंडिंग कवर करनी है, बाद में जाके हम स्टैंडर्ड बुक से कवर करेंगे। फिर कॉन्स्टिट्यूशन वन है फॉर एग्जांपल, अगर हम जाते हैं तो अब कॉन्स्टिट्यूशन वन क्लास एट्थ, नाइन्थ और टेंथ के एक एक चैप्टर, फिर कॉन्स्टिट्यूशन टेंथ, इलेवेंथ, इलेवेंथ के एक एक चैप्टर फिनिश करेंगे, अकॉर्डिंगली आपको नंबर ऑफ डेज देने हैं। फिर कॉन्स्टिट्यूशन टू को क्लास इलेवेंथ के दो चैप्टर, फिर इलेक्टोरल पॉलिटिक्स को ये चार क्लासेस देनी है, इंस्टीट्यूशन फर्स्ट को ये क्लासेस देनी है, सिमिलरली इंस्टीट्यूशन सेकंड को, सेकंड को rights, India since independence, India since independence, ये आपकी क्लासेस के एंड चैप्टर्स कवर होते चले जा रहे हैं और ये नंबर ऑफ आवर्स जो आपको एलोकेट करने हैं। तो अगर मैं लास्ट में समराइज करूं पॉलिटी को, तो कुछ मिसलिनियस टॉपिक्स मिला के आपको ये fourteen to fifteen to sixteen maximum days में पॉलिटी को फिनिश कर देना है ऑल द एनसीईआरटीज। एनसीईआरटीज की किताबें गवर्नमेंट ने अपने वेबसाइट पे फ्री ऑफ कॉस्ट में डाला हुआ है, आप सर्च करेंगे तो सारी पीडीएफ्स आपको मिल जाएंगे या आप हार्ड कॉपी परचेस करके भी पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं एनवायरमेंट एंड ज्योग्राफी। दोनों को सेग्रीगेट मत करिएगा।
नेशनल पार्क, अब national park, difference between national park and maybe wildlife sanctuary, अब ये ज्योग्राफी में भी आ सकता है, ये एनवायरमेंट में भी आ सकता है। उसका ज्योग्राफिकल लोकेशन, इस नेशनल पार्क के पास में कौन सी नदी बहती है, वो जो नदी बह रही है उसके हिसाब से उस नेशनल पार्क का फ्लोरा एंड फोना डिसाइड होगा। सो, मतलब एनवायरमेंट और ज्योग्राफी दोनों टॉपिक इंटर रिलेटेड हैं, इसीलिए आपको साथ में उसकी एनसीईआरटीज पढ़नी है। टोटल 22 दिन देने हैं। एग्जाम में भी ज्योग्राफी और एनवायरमेंट मिला के करीब करीब 30 क्वेश्चन आते हैं आउट ऑफ 100 इन UPSC CSE। सो आपको 22 डेज देने हैं और बहुत सारी एनसीईआरटीज आपको इसमें कवर करानी है। तो अगर मैं जाऊंगा यहाँ पे तो origin and evolution of earth sixth class और इलेवेंथ क्लास। देखिए ये इसीलिए आपको बताना जरूरी है, नहीं तो आप क्या करते हैं, पहले सिक्स्थ की एनसीईआरटी पढ़ते हैं, फिर सेवेंथ की पढ़ते हैं, फिर एट्थ, फिर नाइन्थ, फिर टेंथ, फिर इलेवेंथ। इलेवेंथ में आते हैं तब तक आप भूल जाते हैं कि आपने सिक्स्थ क्लास में भी ये तीन चैप्टर पढ़े थे which are related to origin and evolution of earth. So आपको थीम वाइज मैंने प्रोवाइड करा दिया है यहाँ जोश के प्लेटफॉर्म पे। सो आपको जितने भी करोड़ों व्यूअर्स हैं जोश टॉक के, आपको उसका फायदा उठाना होगा, ठीक है। आप, आप इस स्ट्रैटेजी को डायरेक्टली इंप्लीमेंट कर सकते हैं। आपने ये टॉपिक उठाया, इस डे वन में अपन ये फिनिश कर रहे हैं, फिर international structure, types of rocks and their formation, geomorphological process 1 2, climatology 1, climatology 2, oceanography, biogeography, ये सारे डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स एंड मैंने आपको यहाँ पे टाइम दिया है। ये जो टाइम एलोकेट होता है ये मेरा एक्सपीरियंस तो है ही, प्लस मैंने बहुत सारे मेरे सेलेक्टेड बच्चों से एवरेज टाइम पूछा था कि उन्होंने कितना टाइम दिया था इन एनसीईआरटी के ये चैप्टर्स कवर करने के लिए। 18 डे हुआ, 20, 21, 22, फाइनली 22 दिन बाद हमने अपना ये ज्योग्राफी और एनवायरमेंट को फिनिश कर दिया। नेक्स्ट हम चलते हैं very interesting subject, that is ancient medieval history and art and culture. उसको कुल मिला के हमें 13-14 डेज के आसपास में देना है। हिस्ट्री बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है, पढ़ने में बहुत मजा आता है उसको। सो टोटल 13 दिन देंगे हम। डे 1 में नदन किंगडम को हम कवर करेंगे 800 टू 1200, फिर नदन किंगडम को सेकंड डे दिया है हमने, फिर दिल्ली सल्तनत को दिया है। ये आपके टॉपिक हो गए हैं, ये एनसीईआरटी क्लास के चैप्टर्स हो गए हैं, ये चैप्टर नेम हो गया, ये नंबर ऑफ आवर्स। कोशिश करिएगा इतने ही नंबर ऑफ आवर्स में आप ये सारे टॉपिक फिनिश कर पाए। नेक्स्ट चलता है मॉडर्न हिस्ट्री। अब क्वेश्चन आता है कि सर मॉडर्न हिस्ट्री को आपने नॉर्मल हिस्ट्री में क्यों नहीं ऐड किया? उसका रीजन सिंपल है कि मॉडर्न हिस्ट्री का सिग्निफिकेंस एग्जाम में ज्यादा है, अलग-अलग एग्जाम में तो और भी ज्यादा है। अगर आप स्टेट पीसीएस देंगे, आप एनसीएस दे रहे हैं, यूपी पीसीएस दे रहे हैं, हिमाचल एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज दे रहे हैं, इन सब में मॉडर्न हिस्ट्री का वेटेज बहुत ज्यादा है। प्लस मॉडर्न हिस्ट्री के जो क्वेश्चंस आते हैं वो प्रेडिक्टेबल लाइंस पे होते हैं। आप अटेम्प्ट करेंगे तो बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि आपके वो सारे क्वेश्चंस करेक्ट हो जाएं। सो 10 दिन देंगे मॉडर्न हिस्ट्री को।
और ये सारी एनसीईआरटी के चैप्टर्स हमें उसके साथ में फिनिश करते चले जाने हैं। कुछ एट्थ क्लास के चैप्टर्स हैं, कुछ ट्वेल्थ क्लास के चैप्टर्स हैं। नेक्स्ट चलता है वर्ल्ड हिस्ट्री। अब देखिए वर्ल्ड हिस्ट्री प्रीलिम्स की परीक्षा में नहीं आता है इन यूपीएससी, बट Mains की परीक्षा में आता है। सो वर्ल्ड हिस्ट्री को आप ज्यादातर Mains पर्सपेक्टिव में पढ़िएगा। दस दिन के आसपास का टाइम देना है। उस दस दिनों में आपने इंट्रोडक्शन को हमने फिनिश किया, then event processes etcetera and all, तो ये सारे कंपोनेंट्स और नंबर ऑफ आवर्स आपको फिनिश कराने हैं। नेक्स्ट में हम आते हैं सेकंड लास्ट में, that is science and technology. अब साइंस एंड टेक्नोलॉजी काफी ह्यूमैनिटीज के बच्चों का कमजोर होता है, इसलिए हमने थोड़े ज्यादा नंबर ऑफ डेज दिए हैं इसको। अगर आप साइंस बैकग्राउंड से आते हैं, इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से आते हैं, मेडिकल बैकग्राउंड से आते हैं, तो आप इसको नंबर ऑफ डेज को थोड़ा कम कर लीजिएगा, बट अदरवाइज ग्यारह बारह दिन में आप NCERT of science and tech पूरा कवर कर सकते हैं। It starts from first cell biology in which you need to read chapter eighth of cell biology. फिर आप डे टू, डे थ्री, डे फोर पे चले जाएंगे। फिर आप ये बायो का सेक्शन फिनिश हुआ, फिर हम फिजिक्स फिनिश कर देंगे और लास्ट में हम केमिस्ट्री फिनिश करेंगे। और लास्ट टॉपिक हमारा आता है which is related to society. आपको पता होगा प्रीलिम्स में भी सोशल इश्यूज का सिग्निफिकेंस है, स्कीम्स का सिग्निफिकेंस है। Mains में जीएस वन में ऑलमोस्ट चालीस परसेंट क्वेश्चंस आते हैं सोशल इश्यूज से। तो सोशल इश्यूज को आपको सिक्स डेज प्रोवाइड कराने हैं, जिसमें हम क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटीज को फिनिश करेंगे। सो ये ब्रॉडली हो गया जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा था कि आपको एनसीईआरटीज को कितना टाइम देना है और कितना वेटेज देना है। लास्ट सजेशन मेरा आपसे यही है कि आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की कोई भी परीक्षा दें, होता क्या है बच्चे के साथ कि वो डायरेक्टली स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ने लग जाता है। वो कहता है मैं सर मैं लक्ष्मीकांत पढ़ रहा हूं, मैं स्पेक्ट्रम पढ़ रहा हूं, मैं इकोनॉमिक्स की ये बुक पढ़ रहा हूं। अब अगर आप सीधा ही फिफ्थ फ्लोर पे पहुंच जाएंगे या पांचवी सीढ़ी पे पहुंच जाएंगे तो आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड सीढ़ी में कितना टायरिंग हो सकता है, इंटरेस्ट है भी कि नहीं है, वो समझ में नहीं आएगा। सो, अगर आप श्योर नहीं है कि आपको सीएससी की परीक्षा देनी है, एचसीएस की परीक्षा देनी है, गवर्नमेंट एग्जाम देना है, तो आप एनसीईआरटी से पढ़ना स्टार्ट कीजिए। आप अपने इंटरेस्ट को देखिए कि क्या आपको एनसीईआरटी पढ़ के कुछ इंटरेस्टिंग लग रहा है, because at the end of the day exam आपको ज्यादा जाके लिखना है। सो, अगर आप एनसीईआरटी से एक टेस्ट कर लेंगे अपना कि नहीं ये मेरे को बेसिक चीजें हैं जो मुझे अगले तीन महीने में फिनिश कर देनी है, और ऑन एन एवरेज आपको एवरी डे ढाई से तीन घंटे के आसपास इसमें इन्वेस्ट करना है। अगर आप सेम शेड्यूल फॉलो करेंगे तो आप ये सारी एनसीईआरटीज फिनिश कर सकते हैं with the time span of just ninety five to one hundred days. Thank you.
देखो, मेरा मानना यह है कि देश का हर जो युवा है उसमें बहुत बड़ी काबिलियत है, वो अपने सपने पूरे कर सकता है, लेकिन उन सपनों को पूरा करने के पीछे कुछ परिस्थितियां अच्छी नहीं होती हैं। कभी फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट आ जाता है, कभी नॉलेज कंस्ट्रेंट आ जाता है, कभी डायरेक्शन की प्रॉब्लम आ जाती है। लेकिन एक हजार से ज्यादा बच्चों को पिछले पांच साल में यूपीएससी की परीक्षा पास कराने में मैंने मदद की है और आप सबका बड़े भाई होने के नाते मेरी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि मैं आपकी कुछ हेल्प कर सकूं। मैं बहुत ही एक्साइटेड हूं आपके साथ ये शेयर करने के लिए कि जो भी बच्चा मुझसे फाउंडेशन की क्लासेस लेना चाहता है, जो पढ़ना चाहता है, जो आईएएस बनना चाहता है, लेकिन उसके पास फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट है, तो हम एक बहुत ही बड़ी स्कॉलरशिप आपके लिए लेके आ रहे हैं। जिस भी बच्चे को वो स्कॉलरशिप एनरोल करनी है, नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने एक लिंक दिया है, उसको बहुत अच्छे से भरो। एक स्कॉलरशिप का छोटा सा हम टेस्ट लेंगे आपका, और जिस टेस्ट में जैसी आपकी परफॉर्मेंस होगी उसके हिसाब से हम आपको स्कॉलरशिप देंगे। सो आओ यूपीएससी की परीक्षा शुरू करते हैं और तैयारी शुरू करते हैं। Thank you.